किसी पब्लिक प्रॉपटी या किसी अन्य की निजी संपत्ती में कुछ भी करना खेर कानूनी रूप से गलत होता है फिर चाहे उस पर कुछ लिखा या चिक काया जाए या उसे तोड़ा फोड़ा जाए लेकिन हम लाए हैं ऐसी क्रियेटिव छिडखानी की तस्वीरें जिन में चीजों को कोई नुकसान नहीं पहुंचा पर जरा से बदलाव से वे बहुत थनी बन गी अनजान लोगों द्वारा की गई ऐसी गड़बर को देकर किसी के भी होंटों पर मुस्कान खिल सकती है यही वज़ा है कि जब ऐसी तस्वीरें इमगुरो और रेडिट जैसी फोटो शेयरिंग साइट्स पर अपलोड की गी तो लोगों ने इन्हें बहुत पसंद किया यह फोटो जबताती हैं कि दुनिया में क्रियेटिविटी की कमी नहीं है इन तस्वीरों को देखकर यह भी साबित होता है कि एक ज़रा सा बदलाव चीजों को नए अर्थ दे सकता है